अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ रुकैया, आप देख रहे हैं pyari ruqaya ka kitchen. तो एक अंडे के साथ बर्थडे cake बनाएंगे। डायरेक्ट हम पैन को चूल्हे पे रखकर पकाएंगे। और ऐसा हम क्यों करते हैं, क्यों कर सकते हैं और क्या रीज़न है, और इतना मज़ेदार मोइस्ट chocolate fudge cake बनेगा। जो लोग घर पर बच्चों के लिए, बर्थडे पार्टी के लिए, टी टाइम के लिए घर पर बनाना चाहते हैं तो चंद मिनटों में आप लोग cake बना सकते हैं। जहाँ पर आप लोग नाश्ता बना रहे होंगे, बर्तन धुल रहे होंगे, cake रेडी हो जाएगा फ़ौरन। और इतना मज़ेदार सुपर मॉइस्ट कि आप लोग चॉकलेट फज जो ब्राउनी होती है ना, एक तो फजी ब्राउनी होती है, इसका टेक्सचर इतना गुई और इतना मज़ेदार यमी होता है कि आप लोग बाकी केक्स को भूल जाएंगे कि इतनी आसान भी कोई रेसिपी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस अमेजिंग से चॉकलेट cake को, जो कि भी प्रोफेशनल लगेगा आपको और खाने में टेस्ट तो इतना यमी और इतना ज़बरदस्त होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही आसानी से मिनटों में बन जाएगा। सबसे पहले हमने एक लार्ज अंडा ले लेना है, सिक्सटी फाइव ग्राम तक का हो या सिक्सटी ग्राम तक का, वरना आप लोग डेढ़ अंडा भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने दही को जो है ना वो खट्टी दही नहीं थी, उसे मैंने फेंटने के बाद मेजर किया। कप्स में भी रेसिपी आ रही है और ग्राम्स में भी आ रही है। यहाँ पर मैंने हाफ कप ही ऑयल लिया है, आप कोई सी भी कंपनी का ऑयल यूज़ कर सकते हैं। घी यूज़ करेंगे तो cake बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, इसलिए ऑयल का यूज़ करेंगे। हाफ कप मैंने पाउडर शुगर लिया है, उसमें से मैंने हाफ टेबल स्पून रिमूव कर दिया था, ठीक है। टू फिफ्टी एम एल वाले कप्स होते हैं ना, वो मेजरिंग कप्स मैंने यूज़ किए हैं। वनीला एसेंस अगर ऐड करना चाहें तो कर दें, वरना टोटली स्किप कर सकते हैं, क्योंकि जो कोको पाउडर है उसका अपना टेस्ट चॉकलेटी होता है तो ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अगर आप लोग डालना चाहें तो डाल सकते हैं। यहाँ मैंने पंद्रह सेकेंड के लिए बमुश्किल इसको मिक्स किया था अच्छे तरीके से। उसके बाद जो है मैंने एक कप में से वन टेबल स्पून हम लोग रिमूव कर देंगे मैदा, तो एक cup maida, one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda, साथ में पिंच हम इसके अंदर सॉल्ट ऐड करेंगे और इसको हम लोगों ने जो है ना छान लेना है। छानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, मुझे यहाँ पर याद भी आ रहा था कि मैं क्या चीज़ मिस कर रही हूँ, लेकिन मैं कोको पाउडर डालना फिर भी भूल गई और मैंने इसको छान लिया। और इसके बाद मैंने फिर कोको पाउडर का ऐड किया था। तो हम लोग मैदे के साथ ही जो है ना कोको पाउडर को ऐड कर देंगे। तो जो कप्स है ना वो सब हाफ हाफ कप है, जो मैदा है वो वन कप था, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना हमने कोको पाउडर ऐड किया जो कि वन बाई फोर्थ कप है, ठीक है, वो हमने ऐड कर दिया। और अगर आपको नहीं पता चले तो आप टू टेबल स्पून तक कोको पाउडर ऐड कर सकते हैं, किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है। मैंने जोलियाना का यूज़ किया है, आप लोग क्रेव या कोई भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे मैं कुछ टिप्स और ट्रिक्स आपको दे दूँ। यहाँ पे जस्ट आपने मिक्सिंग करनी है और ये मिक्सिंग आपने एक मिनट के अंदर करनी है, ओवर मिक्स नहीं करनी। अगर आप लोग इसको सेवन इंच में बेक करना चाहोगे, इसी रेसिपी को मज़ीद सॉफ्ट करना चाहोगे तो आप लोग दो अंडे भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैंने पैन सिक्स इंच का लिया है, आप लोग पैन जो है ना बिल्कुल से जो है ना वो सेवन इंच का लोगे तो अंडों की क्वांटिटी बढ़ा दोगे, बाकी सेम रेसिपी रखोगे, ठीक है। अच्छा, बस इसको मिक्स करना है बहुत अच्छे तरीके से। इसके बाद आपने गर्म पानी का यूज़ करना है। गर्म पानी, हॉट वाटर जो होता है ना, जिसमें आप फिंगर डिप करो तो डिप ना हो, मतलब इतना गर्म पानी हो, वो हमने ले लिया यहाँ पर हाफ कप। तो मैं पहले थोड़ा सा ऐड करूँगी, फिर बाकी ऐड करूँगी। तो जो इस cake की जो हमारी फजी ब्राउनी cake जो है ना, इसकी जो टेक्सचर होगा ना वो बिल्कुल इस तरह से होगा जैसे कि थोड़ा लिक्विड ही होता है, बिल्कुल थिक वाला बैटर इसका नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर रही हूँ, मतलब मुझे टोटल जो है ना इसको मिक्सिंग करने लगे एक से सवा मिनट या डेढ़ मिनट, इससे ज़्यादा आपको मिनट नहीं लगने चाहिए। मैंने आपके साथ ना बहुत आसान आसान रेसिपीज़ शेयर की हैं, तो आप लोग ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा फीडबैक दिया। जो मैंने फ्राई पैन वाले जितने भी केक्स आपको बनाना बताए हैं, बहुत और भी बनाना बताए हैं, तो आप लोग ना इस टिप्स और ट्रिक्स जो मैं बताती हूँ उसको साथ साथ फॉलो किया करें। तो यहाँ पे अच्छे तरीके से मिक्सिंग हो गया, इसको ओवर मिक्स बिल्कुल नहीं करना, मतलब बस मिक्स हो गया ना, चाहे वो तीन सेकंड के अंदर हो, चार सेकंड के अंदर हो, बस आपने उसे छोड़ देना है। अभी मैं आपको दिखा रही हूँ, पैन मैंने सिक्स इंच का लिया है, ऑयल से ग्रीस किया था, बटर पेपर भी लगा दिया था, और यहाँ पर मैंने मोटा वाला बटर पेपर यूज़ किया है, या फिर आप लोग डबल बटर पेपर भी यूज़ कर सकते हो, घर का कॉपी का मोटा पेपर होता है उसको भी डबल लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर बैटर की क्वांटिटी आप देख लें, फाइव हंड्रेड से ऊपर जाएगी इसकी, ठीक है। माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हैवी भी और बहुत ज़बरदस्त मोइस्ट सुपर गुई जो है ना ये हमारा cake बनेगा चॉकलेट, ठीक हो गया। अच्छा, अब आपने जो पैन के ऊपर आते हैं, जो पैन है ना ये मेरा वो अच्छा खासा हैवी वाला है, वो जो हल्के से पैन होते हैं वो नहीं। यहाँ पे मैंने फ्लेम ऑन किया, डायरेक्ट इसको पैन को फ्लेम के ऊपर रखेंगे। तो आपने क्या करनी है, जो दाने वाली फ्लेम होती है बिल्कुल दाने दाने वाली, उस पर रखना है इसको, और इस तरह की कोई चीज़ रखेंगे जो ऊपर से कवर हो। आप पहले देख लो अच्छे तरीके से कि बिल्कुल ठीक से आ रही है, क्योंकि cake ने फूलना है, लेकिन ये थोड़ा सा ना लगा हुआ था, तो तकरीबन मुझे इसको थर्टी फाइव से फोर्टी मिनट लग गए थे, ठीक है, इसको बेक होते। मुझे लगा था कि थर्टी मिनट में हो जाएगा, लेकिन नहीं हुआ, क्योंकि जो जो पैन है ना वो थोड़ा सा हैवी था। अच्छा, जब ये बेक हो गया, मैंने इसको इसी तरह छोड़ दिया। बर्तन काफ़ी थे वॉश करने वाले, तो मैं वो साफ़ कर रही थी बर्तन वगैरह, तो मैंने इसको आग बंद करके इसी के ऊपर पड़े रहने दिया था, ठीक है। तो आप लोगों को लग भी रहा होगा ना ये कि इसी आंच पे बना हुआ है। तो अब मैं बटर पेपर को रिमूव करके दिखाती हूँ। और एक और बात, अगर किसी को लगे कि हम डायरेक्ट पैन रखेंगे, हमारी आंच जो है हमसे नहीं संभाली जा रही, बाहर से हवा आ रही है, फ़ैन ऑन है, तो उसकी वजह से जो है ना वो फ्लेम सही तरह नहीं हो रही है। अच्छा, मैंने इसके ऊपर हल्की सी गनाश, आप लोग कोई सी भी पोर कर दो, चॉकलेट कर दो, आप लोग अपनी मर्जी डेकोरेशन कुछ भी कर सकते हो। तो आप लोगों ने क्या कहना करना है, जो मैंने आपको फ्राई पैन वाली रेसिपी बताई हुई ना, इसको फ्राई पैन के अंदर रखोगे, फिर उस आंच पे रख दोगे ताकि प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। लेकिन आंच ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह से परफेक्ट रेसिपी है। अगर आप लोग इसको अवन में बेक करोगे ना तो वन एटी पे आपको इसको ट्वेंटी फाइव मिनट तक बेक करना है। होप आज की वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। जिन्होंने बेकिंग की क्लासेस लेनी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे नंबर है, मुझसे राब्ता कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।